हलो गाईज, स्वागत है मेरे इस यूट्यब चैनल में आज हम हमसे बात करेंगे DxC Technology की बारे में कि DxC Technology कैसे बना DxC Technology दो कंपनियों से मिलकर बना है CSC और Harlet Packet Enterprise CSC का फुल फॉर्म है Computer Science Corporations ये दोनों कंपनी मिलकर जो है DxC Technology को बनाता है DxC Technology अभी तक 70 प्लस यानि कि 70 प्लस कंट्रीज में अस्तापित हो चुका है साथी साथ अगर Employee की संख्या की बात करें तो 1,30,000 प्लस Employee इस DxC Technology कंपनी के अंतरकत काम करते हैं और DxC Technology Customers की बात करें तो 240 प्लस Fortune 500 S&P से Listed Companies DxC Technology का Customers है और Experience की बात करें तो 60 प्लस Experience DxC Technology को है अब बात करते हैं की कंपनी का CEO कौन है तो कंपनी का CEO का नाम है Sulvino Mike Sulvino और Headquarter Virginia US में अस्ताफित है Headquarter साथी साथ अगर Founded अगर किया गया है तो 2017 में April 3rd 2017 में यह Founded किया गया था जिसको 4 साल अभी हुआ है लेकिन यह काफी Experience अगर इनकी बात करें CSC और Hallett Packard Enterprise को लेकर तो 60 प्लस Experience है इनकी पास Company की टाइप की बात करें तो Service Based Company है जिसकी Information Technology Consulting and Outsourcing DXC is a Fortune 500 company and represented in the S&P 500 Index Nearly 6000 customers in more than 70 countries कैने का मतला भी कि 240 प्लस तो वहाँ पर Fortune Company 500 Index में है साथी साथ और भी जो 6000 कास्टमर्स जो है वो Fortune Companies से भी अलावा जो Fortune Companies जो S&P के अंतरकत नहीं आता है तब भी वह भी Companies DXC Technology का कस्टमर्स है जिसको मिलाने के बाद 6000 कस्टमर्स बन जाता है अब बात करते हैं कि DXC Technology in India कि इंडिया में DXC Technology की कि कितनी ओफिसेश हैं और यहां पर कितनी सारे इंप्लॉई काम करते हैं तो 23 ओफिसेश एक्रोस नाइन मेजर सिटीज इंडिया हम आपको बताने वाले हैं कि DXC Technology लोकेशन वाइज इस्टेट की कहां-कहां स्ताफित है तो पहला है करनाटे का हुद दुसरा है उत्तरप्रदेश तीसरा तमिल नादू चोथा है तलंगाना पांचवा है मद्यप्रदेश छट्टा है महरास्ट्रा साथवा है हरियाना आठवा है देली और नाइन्थ है वेस्ट बंगा अबाउट 43,000 इंप्लॉईज जो DXC टेकनोलोजी के लिए काम करते हैं इंडिया के तरफ से लेकि 43,000 इंडिया का इंप्लॉई DXC टेकनोलोजी के लिए काम करते हैं और अगर इंडिया में स्रीफ करते हैं DXC टेकनोलोजी का कस्टमर्स की बात करें तो 1,100 प्लस कस्टमर्स जो है DxC technology के पास है in India से only in India अब आप बात करते हैं कि partner की बात करते हैं कि DxC technology का जो major partner है उसकी बात करते हैं तो यहां पर जो AT&T business AWS Dell technology Google Cloud HP Harlet Packet Enterprise IBM Microsoft Oracle Red Hat Salesforce these are the partner of the DxC technology अगर और भी partners है जैसे 200 प्लस ecosystem partners भी है 38,000 प्लस partner certified employees 33 प्लस partners awarded अब बात करते हैं services की जो DxC technology क्या क्या service प्रवाइट कराते हैं तो सबसे पहले है analytics application services business process services cloud and platform services consulting services enterprise and cloud applications security workplace and mobility these are the services DxC technology प्रवाइट कराते हैं अपनी customers के लिए आप बात करते हैं कि इसके आगे तोर कुछ नहीं है thanks for watching this video I hope कि मैं DxC technology के बारे में अच्छे से जानकर ही देख सक दे पाया हूं अइसे company बहुत अच्छी company है क्योंकि यह company जो है काफी कोर ब्रांच यह technology में ही काम करता है अगर इसमें आपका selection होता है तो बहुत अगर आप इसमें selection होता है आपका तो बहुत अच्छी बात है इसमें यह company बहुत ही दोजार सतर में ही फाउंड किया गया था लेकिन यह company जो है पुरानी नहीं है बहुत नहीं नहीं है बहुत नहीं नहीं है बलके पुरानी company है बस इसको नाम चेंज कर दिया गया है जो कि पुरानी कमपणी जो CAC और अल्हकाट वनकेड गया तो पुरानी कमपणी ही कहा गयाता है क्योंकि चार सार पांसोे में इतने सतर कंट्रीस में इतना आफिस नहीं खौला जासकता है यह बहुत पुरानी कमपणी है और अच्छा मैं स्पेस्टेश्रों में काम करता हूं तो कोई भी और भी एकर कॉश्चन से तो आप मुझे कमेट सेक्सर में पूछ सकते हैं साथी साथ अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले थैंक यू